सरकार केवल शराबबंदी का ढिढोरा पीट रही है, लेकिन सच्चाई पूरी देश देख रहा है कि रोज ट्रक के ट्रक शराब बिहार में पकड़े जा रहे हैं। मुख्यमंत्री काफ़ी कमज़ोर पड़ गए हमें लगता है, और आत्मबल की कमी हो गई है। महागठबंधन वैसे गठबंधन में गए हैं जिनके समर्थक अधिकांश शराब व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। माननीय मुख्यमंत्री के बड़े बड़े अधिकारी उस शराब धंधे में शामिल हो गए हैं। उसमें पैसे की उगाही हो रही है, सरकार के राजस्व की क्षति हो रही है। सरकार मुआवजा दे के निश्चिंत हो जाती है, फिर एक घटना घटती है, फिर मुआवजा देती है, बयान देती है, उसके बाद शांत हो जाती है। बहुत दिनों तक इतना ही चलने वाला है कि आप जनता को केवल झूठा आंसू पोसे और रोज इस तरह की बलि चढ़ाते रहें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। वैशाली में दर्दनाक जो दुर्घटना घटी उसके बाद मैं बता नहीं सकती कि किस तरह से लोग दुखी हैं। बच्चे काफ़ी वहां पर घायल हुए हैं और यह भी कहा जा रहा है कि जो ड्राइवर था, ट्रक जो ड्राइवर जो चालक था वो शराब पिए हुए था। आज bjp से विनोद शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम उनसे बात करते हैं कि आखिर शराबबंदी शराबबंदी का ढोल पीटा जा रहा है, लेकिन फिर भी इस तरह की घटनाएं सामने आ रही है, आखिर क्या कहेंगे आप इसमें?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि जो हमारे बच्चे इस दर्दनाक हादसे में मृत हुए हैं, जो परिवार इससे आहत है, उसको ईश्वर शक्ति दे, क्योंकि बहुत ही दुखद घटना घटी है वैशाली में और निश्चित रूप से इसके लिए सरकार पूरी तरह से दोषी है। सरकार केवल शराबबंदी का ढिढोरा पीट रही है, लेकिन सच्चाई पूरी देश देख रहा है कि रोज़ ट्रक के ट्रक शराब बिहार में पकड़े जा रहे हैं, जहरीले शराब बन रहे हैं जिससे प्रत्येक दिन मौतें हो रही हैं, रोज़ दुर्घटना हो रहे हैं, शराब पी के लोग गाड़ियां चला रहे हैं और उसी का एक परिणाम आज हुआ है कि इस तरह की घटना हुई है। अगर पेड़ से यह ट्रक नहीं टकराता तो और बड़ा हादसा होता और लोग मारे जाते। निश्चित रूप से सरकार को इस पर गंभीर होना होगा। माननीय मुख्यमंत्री को काफ़ी इस पर मजबूती से खड़ा होना होगा, क्योंकि मुख्यमंत्री काफ़ी कमज़ोर पड़ गए हमें लगता है और आत्मबल की कमी हो गई है। वो कोई
क्यों कमजोर कैसे पड़ गए हैं? अब तो वो महागठबंधन में चले गए हैं, पुराने दोस्त उन्हें मिल गए हैं।
वही तो दिक्कत है। महागठबंधन वैसे गठबंधन में गए हैं जिनके समर्थक अधिकांश शराब व्यवसाय से जुड़े हुए हैं और शराब व्यवसाय का बहुत ज़्यादा उस समय बोलबाला था जब उनकी सरकार थी, जिनके साथ गए हैं माननीय मुख्यमंत्री जी, तो चाह कर भी उसे रोक नहीं लगा सकते हैं। वैसे अपराधियों पर वो कार्रवाई नहीं कर रहे हैं
मतलब आपका कहने का मतलब है कि RJD के जितने भी लोग हैं वो शराब सब में लिप्त,
सारे नहीं, उस व्यवसाय से जुड़े हुए लोग लोग नहीं, उससे व्यवसाय से जुड़े हुए अधिकांश लोग उसी दल के समर्थक हैं और निश्चित रूप से उस कारोबार में उनका बड़ा हिस्सेदारी अभी भी है और पहले भी था, और उसमें अधिकारी भी शामिल हो गए हैं।
मतलब ज़्यादातर।
माननीय मुख्यमंत्री के बड़े बड़े अधिकारी उस शराब धंधे में शामिल हो गए हैं। उसमें पैसे की उगाही हो रही है, सरकार के राजस्व की क्षति हो रही है और कुछ लोग मालामाल हो रहे हैं, जिसको पूरी तरह से मुख्यमंत्री वाकिफ है और अपनी कमजोरी के कारण वो कार्रवाई नहीं कर पा रहे हैं।
अच्छा विनोद शर्मा जी, आपको नहीं लगता है कि इस तरह के जब नियम बनाए जा रहे हैं तो एक और नियम रखना चाहिए कि अगर जो इसका उल्लंघन करता है तो एक कठोर नियम लागू करना चाहिए कि अगर इस तरह का उल्लंघन कर रहा है तो उसको ये सज़ा मिलेगी। डर से वो पी के रोड सड़क पे चलेगा ही नहीं। क्या जो जो दुर्घटनाएं हुई है उसके बाद जो मुआवजा दिया जा रहा है, क्या उससे लोग वापस चले आएंगे? मुआवजा देना ही है
नहीं नहीं, यही दुखद पहलू है कि सरकार मुआवजा दे के निश्चिंत हो जाती है, फिर एक घटना घटती है, फिर मुआवजा देती है, बयान देती है, उसके बाद शांत हो जाती है।
और फिर बेल होके निकल जाते हैं अपराधी।
वो हाँ, जो अपराधी हैं बाहर आ जाते हैं। तो सरकार को इस पर काफ़ी गंभीरता से सोचना होगा। माननीय मुख्यमंत्री जी का अभियान बहुत अच्छा था, हमने सराहना की, हमने समर्थन किया, लेकिन कहीं ना कहीं वो पूरी तरह से कमज़ोर पड़ रहे हैं और शराब का धंधा बहुत तेज़ी से फल फूलने लगा है। और हम आग्रह करेंगे माननीय मुख्यमंत्री से, मृत परिवार को, जो मृत व्यक्ति हैं उनको दस लाख का मुआवजा कम से कम दिया जाए और जो घायल है उनको कम से कम दो लाख रुपये का मुआवजा मिलना चाहिए। लेकिन सरकार केवल खाना पूरी कर रही है मुआवजे के नाम पर और उनके साथ मजाक कर रही है।
कैसे?
पचास हज़ार कोई मुआवजा होता है, पचास हज़ार में इलाज होता है, दो लाख रुपये आप, आप मूल्य लगा रहे हैं। उस परिवार को जीने खाने की भी तो व्यवस्था कीजिए, जो आश्रित होंगे, जो उनके परिवार के लोग होंगे, बहुत सपने देखे होंगे बच्चों को लेके, तो एक ऐसी राशि जरूर मिलनी चाहिए कि उस परिवार को कुछ मदद मिल सके, आत्मबल मजबूत हो सके।
अच्छा, ये RJD के ही जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि शराबबंदी विफल जिस तरह से लग रही है, तो वैसे में फिर से एक बैठक बुलाना चाहिए सारे पार्टियों को और एक समीक्षा करना चाहिए। क्या लग रहा है आपको, क्या समीक्षा?
तो RJD के लोग को कौन करेगा, वो तो खुद पावर में है, मुख्यमंत्री उनके अंडर में है, डिप्टी सीएम के अंडर में मुख्यमंत्री काम कर रहे हैं। पूरी तरह से देखा, फीता ऊपर का तेजस्वी यादव जी काटते हैं, नीचे का मुख्यमंत्री काटते हैं। तो बार बार वो कहते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी, मुख्यमंत्री संबोधित कर रहे हैं तेजस्वी जी को। तो कहीं ना कहीं हाँ, सारा पावर अभी राजद के पास है और राजद अगर चाहती है बैठक बुलाना ईमानदारी से तो मुख्यमंत्री पर दबाव दे, बैठक बुलावे, जो भी संशोधन करना हो, कड़े कानून बनाने हो बनावे।
इशारा कर करके।
और बिहार का जो इतना बड़ा हित हो रहा है, जो जान माल की क्षति हो रही है, उससे बिहार को बचाना चाहिए। क्योंकि बहुत दिनों तक इतना ही चलने वाला है कि आप जनता को केवल झूठा आंसू पोसे और रोज इस तरह की बलि चढ़ाते रहें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो विनोद शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हुए थे और जैसा कि बिहार में चल रहा है, आप देख ही रहे हैं कि लगातार किस तरह से शराब, कहा जा रहा है कि शराब बंदी है, लेकिन शराब तो खुलेआम बिक रहा है। लोग ऐसा कह रहे हैं कि अब तो होम डिलीवरी भी होने लगी है। छोटे छोटे बच्चे इसमें संलिप्त हो रहे हैं शराब बेचने में और उनका भविष्य भी खराब हो रहा है। तो चाहिए कि मुख्यमंत्री जी ने जो शराबबंदी जो वो करवाए थे, बहुत ही अच्छा कदम आ, उन्होंने उठाया, बहुत ही सराहनीय वाले ये आ, है बात उनका। लेकिन जिस तरह से इसका मजाक उड़ाया जा रहा है, जो उनके जो लोग हैं, जो कुछ जो लोग हैं जो शराब पीकर गाड़ी चला रहे हैं, शराब पीकर जो गलत काम कर रहे हैं, उन्हें रोकना भी ज़रूरी है और इसके लिए कठोर से कठोर नियम निकालना भी ज़रूरी है, तभी यह शराबबंदी जो है वह सफल हो पाएगा। चलिए, फिलहाल के लिए धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।